दोस्तों महाभारत की कहानी से आप सभी भलीभांती अवगत होंगे। 18 दिन चले महाभारत के युद्ध में बहुत सारे उतार चढ़ाव आये थे। इनमें हमें पांडवो और कौर्वों की बहुत सारी कथाएं मिलती है। पांडू पुत्र भीम के बारे में माना जाता है कि उसमें 10,000 हाथियों का बल था। जिसके चलते एक बार तो उसने अकेले ही नर्मदा नदी का प्रवाह रोक दिया था। लेकिन भीम में यह 10,000 हाथियों का बल आया कैसे इसकी कहानी बड़ी ही रोचक है। कौरवों का जम हस्तिनापूर में हुआ था जबकि पांचो पांडवों का जम वन में हुआ था। पांडवों के जम के कुछ वर्ष पश्चात पांडू का निधन हो गया। पांडू की मृत्यू के बाद वन में रहने वाले साध्यों ने विचार किया कि पांडू के पुत्रों अस्थी तथा पत्नी को हस्तिनापूर भेज देना ही उचित है। इस प्रकार समस्त रिशिगन हस्तिनापूर आये और उन्होंने पांडू पुत्रों के जन्म और पांडू की मृत्यू के संबंध में पूरी बाद भीश्म, धृत्राष्ट्र आदी को बताई। भीश्म को जब यह बात पता चली तो उन्होंने कुंति सहित पांचो पांडवों को हस्तिनापूर बुला लिया। दोस्तों हस्तिनापूर में आने के बाद पांडवों के वैदिक संसकार संपन्द हुए। दोस्तों पांडव तथा कौरव साथ ही खेलने लगे। पांडवो और कॉर्वों की शिक्षा दीक्षा साथ साथ हुई। दोड़े में निशाना लगाने तथा कुष्टी आदी सभी खेलों में भीम सभी धृतराष्ट्र पुत्रों को हरा देते थे। भीम से इन कॉर्वों से होड के कारण ही ऐसा करते थे। लेकिन उनके मन में दुर्भावना पैदा हो गई। वह मन ही मन भीम से इश्या करने लगा। तब उसने उचित अफसर मिलते ही भीम को मारने का विचार किया। दुर्योधन ने एक बार खेलने के लिए गंगा तट पर शिविर लगवाया। उस थान का नाम रखा उदक्रीडन। वहां पीने इत्यादी सभी सुविधाएं भी थी। दुर्योधन ने पांडवो को भी वहां बुलाया। एक दिन मौका पाकर दुर्योधन ने भीम के भोजन में विश मिला दिया। विश के असर से जब भीम अचेत हो गए तो दुर्योधन ने दू शासन के साथ मिलकर उसे नाग लोग पहुँच गए। वहां सामपों ने भीम को खूब दंसा जिसके प्रभाव से विश का असर कम हो गया। जब भीम को होश आया तो वे सर्पों को मारने लगे। सभी सर्प डरकर नागराज वासुकी के पास गए और पूरी बात बता आई। तब वासुकी स्वय का बल है। वासुकी ने इसकी स्विकृति दे दी। तब भीम आठ कुंड पीकर एक दिवे शया पर सो गए। जब दुर्योधन ने भीम को विश देकर गंगा में फेंक दिया तो उसे बड़ा हर्श हुआ। शिविर के समाप्त होने पर सभी कौरव व पांडव भीम के बि कही। दोस्तो सारी बात जांकर कुंती व्याकुल हो गई तब उन्होंने विदुर को बुलाया और भीम को भूंधने के लिए कहा। तब विदुर ने उन्हें सांत्वना दी और सैनिकों को भीम को भूंधने के लिए भेजा। नागलोक में भीम आठवें दिन रस्पच ज वारा विश्देकर गंगा में फेंकने तथा नागलोक में क्या क्या हुआ यह सारा ब्रतांत कह सुनाया। युदिष्ठिर ने भीम से यह बात किसी और को नहीं बताने के लिए कहा। इसी प्रकार दोस्तो भीम के अंदर हजार हाथियों का बला गया। उम्मीद करते हैं आ करने के साथ सबस्क्राइब करना मत भूलना थैंक्स फॉर वाचिंग।